हाँ भी हो गया कैमेरा चुरू भाई तेरा मसला किया असलाम अलेकुम दोस्तो मैं फिर आ गया ओ गटिया एडिटर साब ये मेम नी चलानी और वेलकम करो मेरा वेलकम असलाम अलेकुम दोस्तो मैं फिर आ गया तो खचचच शुरू करने से पहले इस्कलेमर तो सजणों ये खचनुमा वीडियो आपके क्यूट से चेहरे पे क्यूट से स्माइल को मजीद क्यूट बनाने के लिए तो वीडियो देखने के बाद सब्क्राइब और लाइक का बटन दबाके हमारे क्यूट से चेहरे की क्यूट से स्माल को मजीर क्यूट बना दे तो सब्क्राइब और लाइक करने वाले को मिलेगी नसर खान जान की एक अदद गरमा गरम चुमी तो दोस्तों मुझे यकीन है कि आपने हमारी पिछली वीडियो देखी होगी और डिटर साब जनता ने पिछली वीडियो ने देखी चला दो फिर तो माई डियर अवाम पिछली वीडियो में हाउ टो ओपना डोर और हाउ टो ड्रिंक वाटर का तवा लगाते हुए मैं चोथा गेर लगा के इस नतीजे पर अपड़ा तो मेरे मोटे से अकल में एक छोटी सी गाल लाई कि मैं चोँ हमें तो जीने का स्लीका ही नहीं है तो भाई उन वीडियो से मिलने वाली इंस्पारेशन से मैं तो जंटलमेन बन गया तो मैंने सूचा क्यों ना आपको भी जंटलमेन बना दिया जाए और जीने का स्लीका सिखा दिया जाए तो दोस्तो ठंडी यक ठंड को मदनज रखते हुए आज मैं आपको गर्मा गर्म स्मोसे खाने का लॉजिक बताने जा रहा हूँ लॉजिक बोले तो concept यानि के how to properly eat स्मोस अब ये बजा आएगा ना भीडो तो दोस्तो जल्दी जल्दी से कापी पैंसल उठा ले स्मोसे खाने की रेस्प लिख ले तो स्मोसा खाने का तरीका समझने से पहले हमारे पास एक स्मोसे का होना जरूरी है जिसकी तीनों चुमड़ों का दर्मानी फासला बिल्कुल बराबर हो और चूमड़े मापने के लिए आपके पास एक इंची टेप का होना बहुत जरूरी है कुछ भी? कुछ भी? असल में समोसे के यूनीकनेस ही उसकी चूमड़े होती है देखें अगर समोसे का समान अगर हम उसे लेपेट लें तो हमारे पास रोल बन जाता है अगर हम उसे लेपेटे ना वैसे ही तलाई कर ले तो हमारे पास पकोड़ा बन जाता है अब चूमड़े ही उसकी असल पहचाना तो यहां इससे थाबत होता है कि समोसे की जो तीन चूमड़े होती है आब हम इतनी मीनद कर रहे हैं अब हम इतनी मेनत कर रहे हैं समोसा खाने की परफेक्शन समझने के लिए तो अगर समोसा ही परफेक्ट नहीं है तो मज़ा ही नहीं आएगा तो हम फरस करते हैं कि यह जो हमारी सेंट्रल चुमबड है यह A है हम यहाँ पे इसको A का नाम दे देते हैं अब हम A और B के दर्माणी फासला मापते हैं तकरीबन 5 इंच का है तो A और B इसका दर्माणी फासला हो गया 5 इंच अब देखें जरा हम B इसे B का नाम दे और इसे हम C का नाम दे देते हैं B और C का दर्माणी फासला भी 5 इंच है तो हमने किया B और C, दर्मैनी फासला 5 इंच अब देखें, अगर ये A है, ये B है, ये C तो ये दुबारा A, C और A C और A का दर्मैनी फासला भी देखें, पूरे 5 इंच है तो C और A भी हमारा 5 इंच आ गिया तो देखें ये हमारा समोसा चुम्डों के लिहाल से बिल्गूल पर्टेक्ट है तो ये ठाने के काबिल भी है ये रेस्पी में दूसरा मेंन कंपोनेट है एक साफ सुतरी प्लेट ये मेरा आतमेक प्लेट ऐसे हालात में बैतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर खोकर अपने जजबात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले ओ कंजरा तोड़ दीती है ही मेरे जैज दी आफरी प्लेट अग लगे तेरी यूटियो गूप तेरे तेरे फून यार मैं तोड़ नी है और माजी ओडियन्स उन्हों समोसा खाना से खा रहा गाड़ा खाना नहीं बस करो तो दोस्तो रेसिपी में एक लाजमी बात लिख लें कि प्लेड तो हो लेकिन आपकी माजी की जहेज की ना हो तो दोस्तो आप सीन ये है कि आपने समोसे को दो चुमड़ों से पकड़ना है और गुमा के देखना है कि उसका धिड़ किस साइड से ज्यादा निकला हुआ है जिस साइड से ज्यादा धिट निकला हो आपने उसको उपर रखना है और दो चम्चियां लेनी है दो चम्चियों काना और जरूरी है दो चम्चिया लेनी है और उसका धिट पाड़ देना है ऐसे अब ये धिट आपके सामने इसका पाड़ गया है अब आपने क्या करना है, सबसे पहले खटी चटनी लाएं, एक चटनी, दो चम्मच और आदा चम्मच और, यह तक्रीबन मैंने अडाई चम्मच डाल दिया, यह मेरा हस्वे जाइका है, आप भी यही जाइका बनाएं, मैंने देखें, मैंने अजमाया हुआ, यह बहुत अच मैंने इनके दर्म इन्साफ की, अब आपने क्या करना है, दोनों चम्ची को पगड़ के टर्म ऐतगड घुकर कर देना है, ऐसे आपने अच्छे से एमे करे कहान के, कि समोसा आपाहिर कटादेगा मुजिक याब मै नी क्रोगा या, छोड़ो या ये बी ठीके तरह समोसा आपा है अब आइ, इतरह समोसा ला मेंडा समोसा तरह समोसा झाल, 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 झाल